शुरू करते हैं दो टूक। हलाल वैसे तो एक अरबी शब्द है जिसका मतलब जायज यानी कि वैध होता है। इसलिए देश में कई कंपनी खाने पीने के प्रोडक्ट्स को लेकर हलाल सर्टिफिकेट जारी करती है, जिस पर योगी सरकार बेहद सख्त हो गई है। इसीलिए लखनऊ के हजरतगंज थाने में केस दर्ज कराया गया और ऐसे प्रोडक्ट्स को बैन किया गया है। आरोप यह भी है कि सर्टिफिकेट के नाम पर मिले पैसे को देश विरोधी गतिविधियों में इस्तेमाल किया जाता है। इस मामले पर विवाद के साथ सियासत जोरों पर है। सरकार के एक्शन से विरोधी दल सवाल उठाने लगे, पूछने लगे कि सरकार अब तक क्या कर रही थी। दो टूक में करेंगे चर्चा, लेकिन उससे पहले News State के बड़े सवाल। खाद्य पदार्थों पर हलाल सर्टिफिकेट की जरूरत क्यों? हलाल सर्टिफिकेट के पीछे क्या कोई देश विरोधी साजिश है? हलाल सर्टिफिकेट देने वाली कंपनियों का आखिर मकसद क्या? हलाल सर्टिफिकेट देने वाली कंपनियां कहां से आई? हलाल सर्टिफिकेट वाले प्रोडक्ट बैन होने पर सियासत आखिर क्यों? इन सवालों के साथ मेहमानों से चर्चा, लेकिन उससे पहले क्या कुछ बयान वो सुनवाते हैं।
हलाल सर्टिफिकेशन जो मेरी जानकारी में जब कई लोगों ने बताया कि कई ऐसी चीज़ें हैं जिन पर हलाल सर्टिफिकेशन की आवश्यकता नहीं होती और वैसे भी आवश्यकता किसी प्रोडक्ट पर नहीं, क्योंकि भारत सरकार या किसी भी प्रदेश की सरकार की इनके पास कानूनी मान्यता नहीं है।
ये तो इनका काम है, कभी बैन करेंगे, कभी कुछ करेंगे, कभी 450 का सिलेंडर देंगे।
ये हलाल सर्टिफिकेट करना पूरी तरह से धोखेबाजी है। ये सांप्रदायिक सद्भाव को बिगाड़ने की एक चेष्टा हो सकती है। और इसकी जब शिकायतें मिल रही थी तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने इसका संज्ञान लिया है और संज्ञान लेकर के एक एफआईआर दर्ज कराई है। एफआईआर के आधार पर इसकी जांच होगी।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार की नाक के नीचे अगर इस तरीके के धंधे चल रहे हैं, मिलावटी सामान के धंधे चल रहे हैं, फर्जी सर्टिफिकेट के धंधे चल रहे हैं, तो ये उत्तर प्रदेश की सरकार पर बड़ा सवालिया निशान है। सरकार केवल हिंदू मुसलमान के मुद्दे से इस विषय को देखना चाहती है।
खान पान के व्यवहार को भ्रष्ट करना ये निंदनीय है और उत्तर प्रदेश सरकार से मेरा आग्रह है ऐसे तत्वों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। जिन कंपनियों ने एक काल्पनिक लाइसेंस जारी किए हैं हलाल नाम से या किसी दूसरे धर्म के नाम से।
बहुत से लोग हलाल सर्टिफिकेट का इस्तेमाल गलत करते हैं। जहां ऐसा होता है उनके ख़िलाफ़ हुकूमत को कार्रवाई करनी चाहिए।
और वो एक ट्रस्ट बना करके मुस्लिम समाज के लोग 4 ट्रस्ट चला रहे हैं और उन ट्रस्ट में ये पैसा मोटा लिया जाता है इस सर्टिफिकेट को इशू करने के लिए। और ये इस धन का इस्तेमाल उलेमाए हिंद जैसी संस्थाएं, सिमी जैसी संस्था।
बताने के लिए पाबंदियां आयद की जा रही हैं, तो मुझे लगता है कि बड़े पैमाने पर इससे हमारे एक्सपोर्ट का भी और हमारी जो इकोनॉमी है उसका भी नुकसान होगा।
मेहमान जुड़ चुके हैं हीरो वाजपेयी जी, प्रवक्ता बीजेपी, फखरुल हसन जी, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी, हाजी नाजिम खान साहब मुस्लिम धर्मगुरु हमारे साथ जुड़े हैं। आप तीनों मेहमानों का स्वागत है। हीरो वाजपेयी जी, आरोप ये कि नाक के नीचे सब कुछ होता रहा, अब जाकर होश में आया तो ये कार्रवाई हो रही है। हिंदू मुस्लिम के चश्मे से देखा जाता है, ये समाजवादी पार्टी का कहना है, उनके प्रवक्ता का कहना है।
नहीं, देखिए, जो चीज़ संज्ञान में आई वो संविधान विरुद्ध है, विधि विरुद्ध है। भारत सरकार की इसमें कोई संस्था नहीं है जो इस तरह की चीज़ें कर रही है। हलाल का हमेशा हम लोग जो शब्द सुनते थे वो मीट के बारे में सुनते थे कि हलाल का है, झटके का है, जिसको किसी धर्म विशेष से जोड़ा जाता था। लेकिन पहली बार ये पता लगा कि दाल, चावल, रोटी, ब्रेड, सौंदर्य का साबुन, अगरबत्ती, इस पे भी हलाल का लगाएंगे। और मुझे लगता है कि एक चीज़ ऐसी है जो लोगों की धार्मिक भावनाओं से खिलवाड़ कर रही है, आस्था से खिलवाड़ कर रही है, तो ये चीज़ गलत है, ये मैल प्रैक्टिस है और ये एक तरह से धोखा है। और इसमें जो आपराधिक कृत्य में लोग इन्वॉल्व हैं उन पर कार्रवाई सुनिश्चित होनी चाहिए। अपराध जब भी पकड़ा जाए वो अपराध है और अपराधी को कठोर सजा मिलनी ही चाहिए।
फखरुल हसन जी, फिर सियासत क्यों?
हाँ, ये तो सवाल आपने अच्छा पूछा कि सियासत क्यों। भारतीय जनता पार्टी की सरकार सो रही थी। एक जागरूक नागरिक द्वारा जब मुकदमा दर्ज कराया गया तो भारतीय जनता पार्टी अब उसका राजनीतिक लाभ लेगी, क्योंकि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में तो आपको हिंदू मुस्लिम का मौका मिला नहीं, राजस्थान का चुनाव नज़दीक है, आम चुनाव नज़दीक है। तो जो भारतीय जनता पार्टी के मुद्दे हैं, हिंदू मुसलमान, मंदिर मस्जिद, भजन कीर्तन, अजान, लव जिहाद, हिजाब, नकाब, मदरसा, फिल्में, मज़ारे, यूसीसी, और अब एक नया मुद्दा मिल गया आपको हलाल प्रोडक्ट, तो आप इस पर राजनीति कीजिए। अरे भाई, आपको रोका किसने था? और ये कोई पहली घटना थोड़ी किसी नागरिक ने मुकदमा लिखा है हो। रेलवे में हलाल चाय मिली थी जिस पे बहुत चर्चा हुई थी, तो सरकार किसकी है केंद्र में? उत्तर प्रदेश में किसकी सरकार है? रेलवे किसका है? तब आप नहीं जागे थे, एकाएक आपकी नींद जागी है, एकाएक आपको पता चला है कि कुछ हलाल भी होता है, उस पर चर्चा करनी चाहिए, क्योंकि हमें कोई और मुद्दे नहीं मिल रहे हैं। और भाई आपने निर्यात पे रोक लगाई है ना, आयात पे तो आपने प्रतिबंध लगाया है, निर्यात पे थोड़ी लगाया है। तो ये दोहरा मानसिकता क्यों है, ये दोहरा चरित्र क्यों है आपका?
ठीक है, यानी कि टाइमिंग को लेकर सवाल है, टाइमिंग को लेकर सवाल है।
अरे प्रतिबंध लगाना तो पूरे प्रतिबंध लगा देते, आयात और निर्यात दोनों पे लगा देते।
हाजी नाजिम साहब, ठीक,
नहीं, प्रतिबंध का क्या है? नहीं, प्रतिबंध भी है, प्रतिबंध भी तो आयात और निर्यात दोनों पे होना चाहिए ना।
एक मिनट हीरो वाजपेयी जी।
आयात पे प्रतिबंध है, निर्यात पे प्रतिबंध नहीं है।
हाजी नाजिम खान साहब, आखिर क्या मकसद है इसके पीछे?
मामला दिया गया है। तो देखिए, मेरे इस्लाम के अंदर जो हलाल की बातें बताई जाती है, पूरी दुनिया का मुसलमान हलाल चीज ही इस्तेमाल करता है। हलाल के अंदर ये बताया जाता है कि आपको ये सामान इस्तेमाल करना, खाद्य पदार्थ आपको ये इस्तेमाल करना, तो जो इस्लाम के अंदर बताया गया सर, तो भारत समेत पूरी दुनिया का मुसलमान वही चीज इस्तेमाल करता है सर।
तिवारी जी,
और देखिए एक चीज और सर ये मैं ये कहना चाहता हूँ कि अभी जिस तरीके से हमारे भाजपा के प्रवक्ता जी बार बार बोल रहे थे,
नहीं, भाजपा उसमें ना पड़िए आप, सियासत में ना पड़िए आप।
नहीं सर, एक सवाल सर आपके माध्यम से एक सवाल करना चाहता हूँ।
नहीं, सवाल नहीं, नहीं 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 सर, हाजी नाजिम खान साहब आपको मुस्लिम धर्मगुरु के तौर पर बुलाया है। अब तक भारत में ऐसा नहीं था, अब अचानक से कहाँ हो गया? पैकेट उठाओ तो हलाल का सर्टिफिकेशन पीछे था ऐसा। और ये ऐसी कंपनी है जो कि मान्यता है ही नहीं भारत सरकार की। भारत सरकार तो सर्टिफिकेशन जारी करती है ना कि ये खाद्य पदार्थ कैसा है कैसा नहीं है, उस पर सारा विवरण होता है। कहा जा रहा है कि फंडिंग देश विरोधी गतिविधियों में होती है, उससे कमाया गया पैसा सर्टिफिकेट जारी करके।
देखिए,
आखिर करने की क्या कोशिश हो रही है, इसे सोचने की जरूरत है आप लोगों को भी।
हाँ देखिए, बिल्कुल ये एक जांच का विषय है। ये मुस्लिम समाज को बदनाम करने के लिए ही इस तरीके का एक प्रोपेगेंडा तैयार करा जा रहा है। हलाल जो इस्तेमाल वाली चीज थी वो मैंने आपको बता दी, लेकिन ये जो हलाल वाले सर्टिफिकेट बार बार कभी कपड़ों पे कभी चीनियों पे ये जो दे रहे हैं सर, जांच का विषय है। आप देखिए, जब कोई भी यात्री ट्रेन के अंदर सफर करता है तो उसमें पेंट्री बॉय आता है और कहता है कि आपको खाना नॉनवेज लेना है या वेज लेना, तो उसमें जो सफर करने वाले होते हैं वो सीधा नॉनवेज अधिकांश ज्यादातर लेते हैं। तो मैं सर ये कहना चाहता हूँ कि सर वो जो नॉनवेज होता है क्या हलाल सर्टिफाइड होता है सर क्या?
नहीं, पहले प्रोडक्ट पे रेड सर्किल होता था या ग्रीन सर्किल होता था, अब तो सर्टिफिकेशन भी हो रहा है कि हलाल क्या है। इसे सोचने की जरूरत है ना। दूसरे की धार्मिक भावना है तो ना भड़के ना, आपकी ना भड़के उनकी भी ना भड़के, यही तो कहा जा रहा है।
हाँ देखिए सर, ये देश संविधान से चलता है, किसी की आस्था से नहीं चलता। तो सर देखिए, संविधान के अंदर जो भी है सब हिंदू मुस्लिम भाई सबको वो संविधान के तहत ही मानना है। लेकिन जिस तरीके से ये जो खाद्य पदार्थ या कपड़ों पर अगर बताते हैं कि हलाल सर्टिफाइड करा जा रहा है, तो सर देखिए जांच का विषय है। खाने वाली चीजों पे अगर हलाल सर्टिफिकेट दिया जा रहा है तो बिल्कुल सही है, क्योंकि
ठीक है, हीरो वाजपेयी जी, जांच का विषय है, कहीं से कोई पकड़ा जाता है जांच का विषय है, कुछ बरामद होता है जांच का विषय है, लेकिन पहले सामाजिक स्तर पर तो सुधार की जरूरत है ना।
देखिए इसमें सर जागरूक होने की बिल्कुल जरूरत है।
एक मिनट, हीरो वाजपेयी जी, हीरो वाजपेयी जी, हीरो वाजपेयी
हाँ।
इसी चीजों से तो सब
जी,
देखिए, यही कहने की बात आई ना सामने कि अभी केरल के कोच्चि में एक बिल्डिंग बनी है, मल्टी स्टोरी अपार्टमेंट, <clears throat> उसे भी कहते हैं हलाल सर्टिफिकेट मिला है। तो क्या होने जा रहा है, क्यों हो रहा है ये और किसके लिए हो रहा है, ये सच में जांच का विषय है। इसके पीछे कौन शक्तियां हैं, कौन काम कर रहा है। देखिए, जब मामले बढ़ते हैं और चीजों के संज्ञान में आते हैं और एक तरह से सीधा जो भी अभी कह रहे थे आपके धर्मगुरु कि भाई हलाल हमारे यहाँ एक शुद्ध शब्द है, मान लिया आपके लिए है, लेकिन आप हर चीज पर दाल अगर हलाल की है, चावल हलाल का है, अगर सौंदर्य प्रसाधन हलाल के है, अगरबत्ती हलाल की है, तो कौन शक्तियां है जो हलाल का सर्टिफिकेट दे रही है और किससे पूछ के दे रही है, और ये डिस्क्रिमिनेशन है क्यों?
जी।
और ये जो भारत के रहने वाले 83% लोग जो मुस्लिम नहीं हैं, उनकी भावनाओं और आस्थाओं से खिलवाड़ क्यों, उनके साथ धोखेबाजी क्यों, उनके साथ छल कपट क्यों? और ऐसा नहीं है कि वो हिंदू ही है, हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, यहूदी, किसी से भी, क्रिश्चियन से भी क्यों आप ये कर रहे हैं? ये कौन शक्तियां हैं, ये जांच का विषय है। एफआईआर अगर लिखी गई है तो एफआईआर में जो लोग हैं भले ही अभी अज्ञात है, लेकिन वो जो कंपनियां हैं उनके एड्रेस पुलिस ढूंढेगी, उनके खिलाफ कार्रवाई करेगी और सख्त कार्रवाई होनी चाहिए।
नहीं, टाइमिंग पर समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता टाइमिंग पर सवाल उठा रहे हैं, टाइमिंग पर भी सवाल उठाया जा रहा है। फखरुल जी टाइमिंग पर सवाल उठा रहे हैं।
देखिए, टाइमिंग पे सवाल, इस देश में चुनाव पूरे पांचों वर्ष चलते रहते हैं, लगातार चुनाव चलते रहते हैं, तो जब कोई चुनाव होगा टाइमिंग मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ से पहले नहीं आया तो कहा राजस्थान के लिए टाइमिंग है, राजस्थान के बाद अगर ये चीजें आती सामने तो कहते हैं लोकसभा के लिए टाइमिंग है, लोकसभा के बाद आती तो कहते हैं निकाय चुनाव के लिए टाइमिंग है, उसके बाद आती तो कहते हैं एमएलसी चुनाव के लिए है, जिला पंचायत के लिए है, विधानसभा के लिए। ये मुझे लगता है इस देश के लोकतंत्र के साथ ही मजाक है।
ठीक, फखरुल जी, फखरुल जी, फखरुल फखरुल जी,
चुनाव यहाँ की एक प्रक्रिया है, लोकतांत्रिक प्रणाली है और उसमें यदि चीजें आ रही है जनता के नजर में, सरकारें क्या कर रही है, ऐसी संस्थाएं क्या कर रही है, मुझे लगता है जनता जानने की हकदार है लोकतंत्र में।
देखिए देखिए देखिए
और लोकतंत्र में सरकार क्या कार्रवाई कर रही है ऐसे लोगों पर, उसको भी जानने का अधिकार है, उसको चुनाव से जोड़ना गलत है।
ठीक, फखरुल जी कुछ कहना चाह रहे हैं।
देखिए हीरो वाजपेयी जी, देखिए हीरो वाजपेयी जी, आपके हाथ में फ़ोन होगा, मैं क्योंकि किसी दूसरे चैनल पे हूँ इसलिए किसी रिपोर्ट को, किसी न्यूज़पेपर को, किसी चैनल को कोट नहीं करूंगा। सितंबर 2014 की एक रिपोर्ट है, चैनल का नाम नहीं लूंगा, उस न्यूज़पेपर का नाम नहीं लूंगा, कि गुजरात में एक कंपनी ने 600 सर्टिफिकेट जारी किए, वो हलाल सर्टिफिकेट ना, जिसमें से 300 सर्टिफिकेट गुजरात के लिए थे और 300 पूरे देश के लिए थे। वो तो 2 सितंबर 2014 की रिपोर्ट है। आज चल रहा है साहब नवंबर 2023, इतने सालों में तो हजारों हजारों सर्टिफिकेट हो गए होंगे। ये एकाएक आपकी नींद कैसे जागी, मेरे ये समझ में नहीं आ रहा। अभी रेलवे में हलाल चाय का मामला आया था, तब आप क्यों नहीं जाके, अब आप कह रहे कि हम आपकी टाइमिंग पे सवाल ना उठाएं, तो भैया क्यों ना उठाएं हम आपकी टाइमिंग पे सवाल,
मैं आपको उसका
ठीक है, इस सवाल का जवाब देंगे, इस
जब आपको
जवाब दे रहा हूं,
सवाल का जवाब एक मिनट, एक
2014 से
मैं आपको
मिनट, हीरो वाजपेयी जी, इस सवाल का जवाब दीजिए, इस सवाल का जवाब दीजिए।
हुए थे, एकाएक आपकी नींद जागी है।
लेकिन आचार्य राज मिश्रा जी हिंदू धर्म गुरु जुड़े हुए हैं, जरा उनसे भी चर्चा कर लेते हैं।
मैं आपको सवाल का जवाब दे रहा हूं, जवाब।
आचार्य राज मिश्रा जी, हो क्या रहा है ये? अब तो आप लोग भी पैकेट खरीदेंगे तो उस पर हलाल सर्टिफिकेशन, अच्छा लगता है क्या देखकर?
राहुल जी, जिस प्रकार ये चल रहा है ना, ऐसे लगता है कि सरकारी संस्थानों की आवश्यकता ही नहीं, जो हमारी सरकारी संस्थानें हैं उनकी आवश्यकता ही नहीं है, तो सब कुछ अपने हिसाब से चलाना चाहते हैं। प्रॉब्लम ये है कि जिस प्रकार आपने धर्म जिहाद का नाम सुना होगा, जिस प्रकार से आपने लव जिहाद का नाम सुना होगा, जिस प्रकार आपने लैंड जिहाद का नाम सुना होगा, उसी प्रकार ये एक प्रकार से धीरे धीरे करके अर्थ एकत्रित करने का एक जिहाद है कि इस प्रकार करके अपने धर्म का प्रचार प्रसार करो और उससे जो पैसे एकत्रित हो उनको अनेक प्रकार की जो भारत विरोधी गतिविधियां हैं उनके अंदर शामिल किया जाए। ठीक है, तो दुर्भाग्यपूर्ण यह है कि इस प्रकार की चीजें चलती रहती हैं और हम लोग जागरूक नहीं हो पाते हैं। मैं धन्यवाद करूंगा उस व्यक्ति को जिसने जागरूकता के तहत आकर के इस प्रकार का मामला किया है और इस पर छानबीन होनी चाहिए। मुझे तो बड़ा दुख हो रहा है, चलो अभी हो रहा है ना, तो अभी क्यों छाती पीट रहे हो भाई, अब होने दो ना। अगर पता चला है इस प्रकार की चीजें चल रही है तो अब उस पर छाती क्यों पीट रहे हो? कोई कह रहा है इस टाइम पर क्यों जांच हो रहा है, अब लोग बाहर निकल कर के आ रहे हैं, नहीं जी ये तो मुस्लिमों के ऊपर प्रहार हो रहा है, ये तो दबाने का प्रयास किया जा रहा है। अरे भाई, कोई भी परिस्थिति आप घपला करते रहते हो, घोटाला करते रहते हो और कुछ दिन बाद जाकर के पता चलता है तो उसकी जांच शुरू होती है और आप पकड़े जाते हो। तो इसी प्रकार से जो ये जिहादी ताकतें हैं,
नहीं तो सवाल नहीं, सवाल पूछने का हक उन्हें भी है।
देखिए दादा, सवाल पूछने का बिल्कुल हक है, मना नहीं कर रहे हैं, लेकिन सवाल सीधे उनसे भी तो सवाल पूछ सकते हो कि भारत देश में रहते हो, भारत का कानून, भारत की संस्थाओं पर भरोसा नहीं है, कौन सा साइंटिस्ट बैठा है भाई, मुझे बताया जाए कौन सा।
अरे आचार्य जी, एक सवाल का जवाब दीजिए।
नहीं, मैं सवाल के आपको सुन रहा था, इतनी देर से सुन रहा था, इतनी देर से, थोड़ी देर सुन लीजिए, थोड़ी देर प्लीज सुन लीजिए
आचार्य जी, बहुत सासम्मान आपसे पूछना चाहता हूं, सासम्मान पूछना चाहता हूं, सुन तो लीजिए। नहीं, सासम्मान पूछना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश की सरकार ने केवल और केवल आयात पे प्रतिबंध लगाया है, निर्यात पे नहीं लगाया। वो मैं समझता हूं आप आयात और निर्यात के बारे में हमसे बेहतर जानते होंगे, इसलिए कम से कम आप धर्म की बात कीजिए।
दादा। सब पर मैं सरकार को रिप्रेजेंट नहीं करता हूं, सुन लीजिए। मैं सबसे पहले सुनिए,
और जो halal प्रोडक्ट की बात हो रही है, जो कॉस्मेटिक प्रोडक्ट होते हैं, उसके अंदर बात हो रही थी कि अगर उसमें मीट मिला हो, चर्बी मिली हो या अल्कोहल मिला हो, इस तरीके के
नहीं नहीं, उस पर नहीं नहीं नहीं, फखरुल
मैं सुन
प्रोडक्ट पे
जी हाँ गलत है,
लीजिए, अरे सुनिए
सर्टिफिकेट
गलत है, गलत है,
सुनिए, मैं
विदेशी जगहों पर दिया जाता है, जो विदेश हैं,
गलत है, गलत है, गलत है, गलत है। चाय पत्ती पर,
पहले
यहां नहीं दिया जाता।
चाय
उससे
तो कौन
पत्ती
किसी का धर्म, किसी
सा
पर, चीनी पर,
का
साइंटिस्ट बैठा है भाई,
मसाले पर,
नहीं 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 नहीं
कौन सा साइंटिस्ट बैठा है?
खाद, नहीं नहीं नहीं, आप गलत बोल रहे हैं, आप
मुझे
नहीं नहीं, वो मैं
यहाँ गलत हैं, आप फखरुल साहब आप गलत हैं यहाँ,
राहुल
बिल्कुल गलत है।
अरे
गलत है, गलत है, गलत
चाय की पत्ती पे
राजपूत जी, इनसे
है। ये
दिया जाना गलत है,
राहुल जी इनसे
मैं मैं
कपड़ों पे दिया जाना गलत है।
पूछिए,
सुन
गलत है ये,
राहुल राजपूत जी इनसे
लीजिए, नहीं सुन लीजिए, सुन लीजिए,
आप गलत कह रहे हैं।
पूछिए कि कौन सा
खाद्य पदार्थों पर,
सुन लीजिए, चाय
साइंटिस्ट कौन सी
खाद्य पदार्थों
की पत्ती पे दिया
लेबोरेटरी में आपका ये टेस्ट
पर
जाना गलत है, कपड़ों पे अगर
होकर के आता है
हीरो
कोई दे रहा है तो गलत
और कौन सा साइंटिस्ट
वाजपेयी जी, हीरो वाजपेयी
है, उसकी
इस पे आकर के
जी,
जांच होनी चाहिए।
मोहर लगाता है।
हीरो वाजपेयी जी, हीरो वाजपेयी जी,
जो गलत है वो गलत है। चाय की पत्ती पे आप कोई प्रोडक्ट पे नहीं दे सकते, आप कपड़ों पे कोई आप हलाल का सर्टिफिकेट नहीं दे सकते।
मिल रहा है ना, मिल रहा है ना।
जो गलत है वो
जब कपड़ों
हलाल शब्द है क्या?
तो गलत है,
पर मिल रहा
हलाल आया कहां
उसका कोई कुछ भी कर
है, चाय प्रोडक्ट पर
से?
तो बिल्कुल गलत, बिल्कुल
मिल रहा है,
हलाल आया कहां
गलत है,
खाने पर मिल रहा है।
से?
बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है, उसकी जांच होनी चाहिए।
किसे किसे खुश करने की कोशिश हो रही है, यह भी तो बात होनी चाहिए। वो कंपनी कौन है?
बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है, नहीं बिल्कुल गलत है।
वो कंपनी कौन है? हीरो वाजपेयी जी, हीरो वाजपेयी जी,
अरे भाई मैं तो पूछ रहा हूं, आप बताओ ना, आयात निर्यात में किस पे प्रतिबंध लगाया आपने?
जी
आपने आयात
फारूक हसन जी,
हीरो वाजपेयी जी,
निर्यात में किस पे प्रतिबंध लगाया? या तो आपको हलाल प्रोडक्ट से
फारूक हसन जी, हाँ
एक मिनट, एक मिनट।
दिक्कत है या आपको हलाल वो निर्यात और आयात से दिक्कत है, दोनों थोड़ी हो सकती है।
आचार्य जी, आचार्य जी, आचार्य जी, आचार्य जी, अब जहां हो वहीं सर्टिफिकेट दे दीजिए। हलाल कपड़ा, हलाल रहने के लिए, हलाल हॉलीडेज भी होने लगा, सब हलाल ही हो जाएगा हिंदुस्तान में तो। हीरो वाजपेयी जी,
फिर तो राहुल जी, फिर तो अगर धार्मिक संस्थाएं ही सर्टिफिकेट देने लग जाएंगी, मंदिर मठ अगर सर्टिफिकेट देने लग जाएंगे, तो फिर उनको कुछ भी नहीं प्राप्त होगा। फिर तो हमें ही सर्टिफिकेट देना, फिर तो सरकार की आवश्यकता नहीं है ना।
नहीं आता सर्टिफिकेट, क्यों फतवा नहीं आता क्या?
ठीक है,
हीरो वाजपेयी जी, हीरो वाजपेयी जी, आवाज आ रही है क्या?
तो मेरा।
जी आ रही है, आप सवाल पूछें।
आरोप तो लग रहे हैं, बड़े सवाल क्या करूं, आरोप तो लग रहे हैं चर्चा में।
देखिए, आरोप लगाना बचत करने का है ना, माना ना इन्होंने कि ये गलत है। एक कोई मल्टी स्टोरी बिल्डिंग अगर बन रही है उसको भी हलाल का सर्टिफिकेट, कपड़ा भी हलाल का सर्टिफिकेट, चाय की पत्ती, सौंदर्य प्रसाधन हलाल का सर्टिफिकेट। सौंदर्य प्रसाधन के बचाव कर रहे थे कि उसमें जानवर की चर्बी होती है, उसे झटके से काटा गया या हलाल किया गया, मैं मान लेता हूं, लेकिन दाल और चावल में कहां झटका और कहां हलाल आ रहा है,
देखिए कल से पार्टियों पर भी एक ठप्पा ना लग जाए, पार्टियों पर भी ठप्पा लगा दिया जाएगा। अब ये सब बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
कहां झटका और कहां हलाल आ रहा है। देखिए, मुस्लिम विरोधी कतई नहीं है ये, वो फरेबी लोग हैं, धोखेबाज लोग हैं, जालसाज लोग हैं जो इस तरह का आवरण के पीछे ये काम कर रहे हैं और तमाम बेकसूर व्यापारी अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए इन जालसाजी कंपनियों के चक्कर में फंस रहे हैं, लेकिन वो ये नहीं जान रहे कि ये धोखाधड़ी है, ये जनता के साथ क्रूर मजाक है और ये जनता की भावनाओं को लोकतंत्र में आहत कर रहा है, उनकी धार्मिक भावनाओं को भी आहत कर रहा है।
ठीक, चलिए, आप चारों मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। जाहिर तौर पर इसे लेकर योगी सरकार सख्त, सियासत अपनी जगह है, लेकिन सवाल कि ये कंपनियां कहां से आ गई अचानक, मकसद क्या है, उद्देश्य क्या है, और जो पैसे आते हैं उसका इस्तेमाल कहां होता है, जो कहा जा रहा है क्या वाकई देश विरोधी गतिविधियों में इसका इस्तेमाल होता है, यह भी जांच का विषय है। समाज में ये विघटन क्यों, ये खाई डालने की कोशिश क्यों हो रही है, जांच हर स्तर पर, लेकिन सियासत कम से कम ऐसे मामलों पर ना हो तो ही बेहतर है। दो टूक में इतना है।